Friends, welcome to my YouTube channel Star Gaurav Education. दोस्तों, दैनिक भास्कर पर एक न्यूज आई है, उसमें लिखा है कि बारहवीं के नाखुश टॉपर्स नहीं देंगे Exam. जी हाँ दोस्तों, सितंबर में परीक्षा देने के विकल्प पर बोले, बारहवीं की पढ़ाई से कट गए हैं, यू टर्न लिया तो कॉलेज और कंपटीशन के Exam से भी पिछड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो क्या लिखा है, जो टॉपर्स हैं उन्होंने क्या कहा है। तो आप देख सकते हो इसमें लिखा है कि एमपी बोर्ड के बारहवीं के परीक्षा परिणाम गुरुवार दोपहर बारह बजे जारी कर दिए गए, लेकिन नब्बे परसेंट से ज़्यादा अंक पाने वाले टॉपर्स खुश नहीं है। पर पास होने से लेकर टॉप करने वाले छात्रों का कहना है कि वे और बेहतर कर सकते थे, लेकिन दोबारा परीक्षा देने का सवाल ही नहीं उठता। अब आगे की क्लास और विकल्प की तैयारी करें या फिर से पढ़ाई, बारहवीं की पढ़ाई शुरू कर दें। बारहवीं की पढ़ाई की लय टूट चुकी है, ऐसे में दोबारा परीक्षा देने से result सुधरने की जगह बिगड़ जाएगा, तो उनका यह कहना है। तो आप प्लीज़ कमेंट में यह ज़रूर बता देना कि आप दोबारा Exam देना चाहते हो या फिर नहीं, ठीक है। क्या आप अपने result से खुश हो या फिर खुश नहीं हो, इसके बारे में कमेंट में आप जवाब ज़रूर देना, ठीक है। तो जानिए इस बारे में छात्र छात्राओं का क्या कहना है। तो इंदौर के पंकज कोष्टी को अंठानवे पॉइंट टू परसेंट मार्क्स मिला। बोले जिन्होंने मेहनत की उन्हें टैलेंट दिखाने का मौका नहीं मिला। इंदौर के सुदामा नगर के रहने वाले पंकज कोष्टी ने कहा कि बारहवीं में मुझे अट्ठानवे पॉइंट दो परसेंट नंबर मिले हैं, मैं इससे संतुष्ट तो हूँ लेकिन थोड़ा असंतुष्ट हूँ। जिन्होंने बारहवीं में अच्छे नंबर लाने के लिए जमकर मेहनत की उन्हें उनका टैलेंट दिखाने का मौका नहीं मिला। उनके मन में कहीं ना कहीं यह बात होगी कि वे अच्छा कर सकते थे लेकिन कर नहीं पाए। किसी के लिए तो यह result काफ़ी अच्छा रहा होगा, तो उनका यह कहना है। भोपाल की प्रेरणा पाठक को संतानवे परसेंट मार्क्स मिला। बोली अब आगे की तैयारी करूंगी, दोबारा परीक्षा का मतलब नहीं। भोपाल की रहने वाली प्रेरणा पाठक ने कहा कि मैं इस result से काफ़ी मायूस हूँ। मैंने बारहवीं क्लास में काफ़ी अच्छे से पढ़ाई की थी, मुझे विश्वास था कि result और सुधरेगा, लेकिन परीक्षा ही नहीं दे पाए। अब आगे की तैयारी करूँगी, नियमित पढ़ाई नहीं हुई, अब इस उससे फोकस भी नहीं हो रहा है। ऐसे में दोबारा परीक्षा देने का मतलब नहीं है क्योंकि टाइम नहीं है। भोपाल की बबली शर्मा ने कहा कि उनको तिरानवे परसेंट आए। वो बोली अब अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाएगा। भोपाल की बबली शर्मा ने कहा कि result से मायूसी तो नहीं है, लेकिन दस परसेंट के result से कोई अंतर नहीं रहा। इस बात का अफसोस है कि अब अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाएगा। अगर परीक्षा देती तो result काफ़ी सुधर सकता था, लेकिन दोबारा परीक्षा नहीं दूंगी, इसके लिए समय नहीं है। आगे की तैयारी करना है, फॉर्म भरना है और एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा देना है। और आप देख सकते हो बहुत से स्टूडेंटों का कहना है भोपाल के जो राजीव राजीव विश्वकर्मा को इक्यासी परसेंट मार्क्स मिला। उन्होंने कहा कि result बेहतर होना था, दूसरा ऑप्शन नहीं है।
भोपाल के राजीव विश्वकर्मा ने कहा कि पहले से result सुधरा है, लेकिन तैयारी ज़्यादा की थी, result इससे भी बेहतर होना था, लेकिन कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। अब दोबारा परीक्षा नहीं दूंगा, इसका कोई मतलब नहीं है। अब पीछे पढ़ाई जो है पीछे जा चुकी है, निरंतर नहीं है, इससे result ख़राब हो जाएगा। अब आगे जाने के बारे में सोचेंगे, पीछे जाने का सवाल ही नहीं उठता। दोबारा परीक्षा देने का विकल्प, जी हाँ दोस्तों, अगर आप परीक्षा देना चाहती हो तो दे भी सकती हो। प्लीज़ देखो, हम अगर अपनी राय बताएं तो आप परीक्षा देना तो अच्छा है, ठीक है। अगर आप, हाँ, इतना आपको विश्वास है कि हमारे बहुत ही ज़्यादा अंक कमाए हैं, हम इससे और अच्छा कर सकते हैं, तो आप परीक्षा दे सकते हो, विकल्प है आपके पास, ठीक है। परीक्षा कब होंगी और आप बताना ज़रूर कि आप परीक्षा दे रहे हो फिर नहीं हो, ठीक है, और आप अपने result से खुश हो या फिर नहीं हो, यह कमेंट में ज़रूर बताना। देखिए, परीक्षा स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार ने बताया कि result से नाखुश बच्चे एक सितंबर से होने वाली 12वीं की परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। इसके लिए एक अगस्त से दस अगस्त के बीच परीक्षा फॉर्म भरना होगा। अगर बच्चा सभी विषयों में परीक्षा देना चाहता है तो सभी में दे सकता है, और वह अगर किसी एक विषय का पेपर देना चाहता है तो वो भी उसका, उसके पास विकल्प है, यानी उस, उस वह भी एक विषय का पेपर दे सकता है, ठीक है, यानी उसकी इच्छा है। तो दोस्तों ये थी न्यूज़। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, क्योंकि आगे की जितनी भी कॉलेज की एडमिशन आएंगी वह इस पर मिलती रहेंगी। एडमिशन वगैरह कब से स्टार्ट हो रहे हैं और आपको बीएससी करना चाहिए या बीए या मतलब आपको 12th के बाद क्या करना चाहिए वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, ठीक है। इस वीडियो में नहीं, अगली वीडियो में बताएंगे, जो अगली वीडियो आएगी उसमें। तो धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।